हाय दोस्तों, मेरा नाम है Parag Pal और आप सबका एक बार फिर से स्वागत है मेरे इस नए वीडियो में। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम 29 Feet बाय 26 Feet के एक House Plan के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं, जिसमें मैं आपको प्लान की अरेंजमेंट बताऊंगा और इसका Detailed estimate बताऊंगा और ये भी बताऊंगा कि इसमें क्वांटिटी और लेबर कॉस्ट कितने लगने वाली है। आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आप वीडियो को सिर्फ स्टार्टिंग में ही देखते हैं तो उसको लास्ट तक देखा करें, क्योंकि फिर आपको चीज़ें डिटेल में समझ में नहीं आएगी। तो वीडियो के लास्ट में आपको पूरा पता चलेगा कि कितना क्वांटिटी कितना कितना लगने वाला है। ठीक है, तो इन प्लान्स को आप अगर आपके पास कोई क्लाइंट आते हैं तो उनके लिए आप इनको यूज कर सकते हैं। ठीक है, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वेबसाइट को विजिट करना मत भूलेगा, जिसका नाम है W W W dot civil notes dot com. दोस्तों, इस पूरे प्लान में एक फ्लोर है, दो बेडरूम, दो बाथरूम और एक किचन की फैसिलिटी यहाँ पे प्रोवाइड है। प्लॉट की विड्थ है 29 बाय 26। जितना कारपेट एरिया है उतना ही हमने, मतलब जितना प्लॉट एरिया है उतना ही कारपेट एरिया पे कंस्ट्रक्शन यहाँ पे प्लान बनाया गया है, जिसमें एंट्रेंस आपकी यहाँ से है, यहाँ से आप स्टेयर कैसे ऊपर टेरेस को एक्सेस कर सकते हैं। ये पोर्च एरिया है, ये हमारा एक्सटीरियर टॉयलेट है, यहाँ से आप एंटर, एंटर करेंगे, ये आपका ड्राइंग रूम है। ठीक है, ये किड रूम है, उनके लिए एक स्टोर रूम और एक कैबिनेट यहाँ पे दिया गया है। किचन है जो कि यहाँ पे नाइन बाय सिक्स फीट की आपकी किचन है। ये आपकी बेडरूम है और एक अटैच टॉयलेट बाथरूम उसको दिया गया है और एक शाफ्ट भी यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है। ठीक है, तो दोस्तों ये एक छोटी सी अरेंजमेंट है जिसमें काफी अच्छे तरीके से, सूटेबल तरीके से आपको चीजें यहाँ पे देखने को मिल रही है। लेकिन अभी इसके टोटल Estimate के बारे में हम बात करेंगे, तो चलो हम Estimate शीट के ऊपर चलते हैं। Estimate को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबको बताना चाहता हूं कि ये जो पूरा बिल्डिंग का प्लान है वो 754 स्क्वायर फीट का है, जिसको बनाने के लिए आपको लेबर कॉस्ट जो आ रही है वो 1.5 से 2 लाख के बीच में आपकी जाएगी। ठीक है, टोटल मैंने जो Estimate किया है वो 1.5 लाख Estimate किया है, आपका करीब करीब 1.5 से 2 लाख के बीच में आपकी कॉस्ट जाएगी। ये रेट्स 2021 और 2022 के रिस्पेक्ट में हमने लिए हुए हैं, तो हो सकता है कि थोड़ा आपको प्लस माइनस इसमें देखने को मिले। टोटल कंस्ट्रक्शन कॉस्ट आपकी 19 लाख से लेके 20-22 लाख तक आपकी ये कॉस्ट जाने वाली है। ठीक है, लेकिन सारे Estimate बताने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आपको building planning, 3D modeling, reinforce designing, bar bending schedule और Estimation एक साथ ही सीखना है और इसके लिए ये करने के बाद आपको लाइफ में और कोई दूसरा कोर्स नहीं करना पड़ेगा, इसकी गारंटी मैं आपको देता हूं। तो दोस्तों अगर आपको ये सीखना है तो आप मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और मुझे इस नंबर के ऊपर कॉन्टैक्ट करना भी मत भूलिएगा। दोस्तों इस पूरे प्लान के लिए आपको बाजरी लगने वाली है 16.588 मीट्रिक क्यूब, बाइंडिंग वायर आपको लगने वाला है 15.08 किलोग्राम, बिटुमन आपको लगने वाला है 25.636 किलोग्राम, ब्रिक ब्लास्ट आपको लगेगा 6.786 मीट्रिक क्यूब, ब्रिक टाइल्स आपको 3016 नंबर्स लगने वाली है, ब्रिक्स आपको लगने वाली है दोस्तों अराउंड 14,627 नंबर, सीमेंट आपको दो सौ तिरसठ बैग लगेगी, सीमेंट फॉर बेस कोर्स आपको 12.82818 बैग लगने वाली है, सीमेंट पेंट आपको एक सौ ते-, एक सौ तेरह स्क्वायर मीटर इतने लगने वाली है, सीमेंट पाइप आपको 11.31 इतना स्क्वायर मीटर लगने वाला है, सीमेंट कोर्स सैंड आपको 9.048 मीटर क्यूब इतनी लगेगी। हार्डवुड जो है वो आपको तीन सौ उनचालीस रनिंग फीट इतना लगने वाला है। अर्थवर्क आपको 6.786 मीटर क्यूब इतना लगेगा। फाइन सैंड आपको 10.596 क्यूबिक इतना लगने वाली है। ग्लेजिंग टाइल्स आपको 111.59 स्क्वायर मीटर इतनी लगेगी। हार्डवुड शटर आपको 11.31 नंबर लगेगा। हार्डवुड विद कमर्शियल प्लाईवुड जो आपको है 3.016 लगने वाला है। हार्डवुड विद विंडो शटर आपको 22.62 लगेगा और जो आयरन ग्रिल है वो 188.5 केजी इतने लगेगा, लगने वाली है। रही बात एमएस स्टील के बारे में तो 1508 इतना किलोग्राम आपको एमएस स्टील लगने वाला है। ऑयल बाउंड विद डिस्टेम्पर जो आपको लगेगा वो 316 इतना लगने वाला है। सैंड आपको 23.374 मीट्रिक क्यूब इतनी लगेगी। शटरिंग के लिए 1131 स्क्वायर फीट इतना आपका शटरिंग मटेरियल लगेगा। और व्हाइट क्या, व्हाइट जो व्हाइट सीमेंट है उसका 7 से 8 बैग आपको लगने वाली है। तो टोटल अगर हम बात करते हैं पूरा कॉस्ट मिला के 19 से 19 लाख की आपकी यहाँ पे 19.5 की आपकी कॉस्ट तो बन रही है, बट करीब करीब 22 लाख तक आपका जा सकता है as per your necessary requirement. ठीक है, तो ये हमारा एक Estimate मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ और ये Estimate हम यूजुअली बैंक लोन के लिए वगैरह यूज करते हैं। तो दोस्तों अगर ये सारी चीज़ें आपको सीखनी है तो आप मेरे इस नंबर के ऊपर मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं आपको और अच्छी अच्छी चीज़ें सिखा सकता हूँ। Have a nice day, bye bye.